हलो फ्रेंड्स संगीतास किचन में आपका स्वागत है हमारी चेनल को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिखाया गया लाल सब्सक्राइब बटन दबाए और लेटेस्ट अपडेट के लिए बेल आइकन को दबाए आज हम बनाएंगे उन्धिये के लिए मेथी के मुठिये तो इसके लिए मैंने एक बाउल मेथी को दो के काट लिया है अब हमने कुछ मसाले लिए हैं इसमें हमने हींग लिए आदी छोटी चमच हल्दी पाउडर आदी छोटी चमच दन्या पाउडर एक चमच लाल मिज पाउडर एक चमच, दो चमच चीनी, एक चमच तील और नमक और मैंने थोड़ी सी बेकिंग सोडा लिये, आधी छोटी चमच ये सारी चीजें हम इसमें डाल देंगे और थोड़ा हम निम्बो दालेंगे, एक चमच जितना और तीन चमच मैंने यहां पर ओल लिया है, वो डालेंगे सारी चीजों को मिक्स कर लेंगे और वन एन हाफ बाउल बेशन लिया है, वो डालेंगे मैंने इस बाउल से नाप के लिया है हमने थोड़ा सा रख दिया है अधे कप जितना पानी डालेंगे हमने जो थोड़ा सा ओईल रखा है, वो हम हाथ में लेके इसे मसल लेंगे यह हमारे मुठ्ये का अटरे दिये, बहुत नरम भी नहीं है और बहुत कड़क भी नहीं है अब हम हाथ पर कोईल लगाएंगे और इसमें से हम मुठ्ये बनाएंगे, मैं यहां पर गोर्ड सेप दे रही हूं अब चाहें तो इसका मुठ्ये के तरह भी सेप दे सकते हैं इस तरह से इस तरह से भी बना सकते हैं लेकिन मैंने एक साधी में खाया था वहां पर यह गोर्ड सेप था तो मुझे यह ज्यादा पसंद आया है तब से मैं यही बना रही हूं यह देखें इस तरह से हमने ओईल करने रखा था वह गर्म हो गया है अब हमने जो यह मुठ्ये रेडी करके रखें वह हम केक करके इसमें डाल देंगे यह हमें दीमे आज पर पकाना है इसे साथ से आठ मिनिट लगेगी पकने में हम आधे डालेंगे और आधे बार में डालेंगे दो मिनिट के बादी से हम थोड़ा सा पल्टाएंगे यह देखें कितने फूलके बड़े हो गए हैं अब हम थोड़ा गेस मीडियम आज पर रखेंगे मुठी हमारे रेडी हो गए अब हम इसे निकाल लेंगे यह देखें रेडी है निथी के मुठी है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें दन्यवार